बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम F S C part one का चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट करेंगे। My name is Muhammad Waqas. तो फर्स्ट लेक्चर स्टूडेंट, हम बात शुरू करते हैं मैटर से। मैटर जो है ये क्या है कि everything which has a mass and occupies some space is called as matter. हर वो चीज़ जो मैस रखती है और स्पेस को ऑक्यूपाई करती है, आप उसे क्या बोलते हैं? आप उसे मैटर बोलते हैं। चैप्टर नंबर वन में हमने देखा था कि मैटर की दो टाइप्स थी, एक प्योर मैटर और एक इम्प्योर मैटर, जिसको हम डिटेल डिस्कस कर चुके हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि मैटर की स्टेट्स कितनी हैं। तो मैटर की जो है वो फोर स्टेट्स हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस और प्लाज्मा। अब हम अगर अपने इर्द गिर्द देखें तो ज़्यादातर मैटर जो है वो सॉलिड स्टेट में है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या कहेंगे, सॉलिड स्टेट जो है it is the common state of matter, जबकि liquids are less common. अब किसी भी सब्सटेंस की लिक्विड स्टेट जो है वो स्पेसिफिक टेम्परेचर और प्रेशर पे एग्जिस्ट करती है, इसलिए हर चीज़ का लिक्विड जो स्टेट है वो आम टेम्परेचर पे एग्जिस्ट नहीं करता। मिसाल के तौर पे अगर हम वाटर की बात करें तो वाटर ज़ीरो डिग्री से हंड्रेड डिग्री के दरमियान लिक्विड स्टेट पे एग्जिस्ट करता है। अगर टेम्परेचर ज़ीरो से नीचे हो जाए तो सॉलिड स्टेट हो जाएगी, और अगर टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री से ज़्यादा हो जाए तो वो फिर क्या हो जाएगा, वो गैशियस स्टेट पे चला जाएगा। ठीक हो गया। इसलिए लिक्विड स्टेट जो है ये लेस कॉमन। शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाए कि why liquids are less common, तो आप क्या बताएंगे, liquid state of matter exist at narrow range of temperature and pressure. बात की समझ लगी। गैस जो है it is the simplest state of matter, और अगर आप गैस को हाई टेम्परेचर पे रिपीटेडली आयोनाइज करें तो वो क्या होगा, प्लाज्मा होगा। जैसा कि जो इनकैंडिसेंट्स हैं, जो फ्लोरिसेंट लाइट हैं, एनर्जी सेवर हैं, ट्यूब लाइट्स हैं, इनके अंदर क्या होता है, गैस होती है। तो गैस की रिपीटेडली आयोनाइजेशन से क्या होता है, वो एक मिक्सचर बन जाता है एटम्स का, मॉलिक्यूल्स का, इलेक्ट्रॉन्स का, आयंस का, उसे आप बोलते हैं प्लाज्मा। जितने भी स्टार्स हैं ये सारे के सारे प्लाज्मा हैं। सन भी क्या है, एक प्लाज्मा का मैस है। क्लियर हो गया। तो ये था जी इंट्रोडक्शन। अब हम डिस्कस करते हैं states of matter की प्रॉपर्टीज़। सबसे पहली प्रॉपर्टी है शेप। शेप की अगर बात की जाए तो solids don't have definite, sorry solids have definite shape, ठीक है, जबकि liquids जो हैं और gases, इनका शेप जो है वो डेफिनेट नहीं होता। उसकी रीज़न क्या है कि आप लिक्विड को या गैस को जिस कंटेनर में ऐड करेंगे ये उसकी शेप को जो है वो अडॉप्ट कर लेंगे। क्लियर हो गया। इसी तरह वॉल्यूम की बात करें तो solids का वॉल्यूम भी क्या होता है, डेफिनेट होता है।
जबकि liquids का वॉल्यूम भी डेफिनेट होता है। आपके पास अगर एक लीटर वाटर है, आप उसको जिस कंटेनर में भी डालेंगे उसका वॉल्यूम क्या रहेगा, वन लीटर ही रहेगा। क्लियर हो गया। लेकिन gases का जो वॉल्यूम होता है वो इनडेफिनेट होता है। आप गैस को जिस कंटेनर में ऐड करेंगे वो सारे का सारा वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेगी। Volume of the container is the volume of gas. Clear हो गया। डेंसिटी की बात करें स्टूडेंट्स तो solids की डेंसिटी हाई होती है। उसकी वजह क्या है कि solids में जो पार्टिकल्स होते हैं वो आपस में क्लोजली पैक्ड होते हैं। क्लोजली पैक्ड होने की वजह से solids आपको डेंस, वजनी महसूस होते हैं, यानी कि solids की डेंसिटी जो है वो हाई है due to close packing of particles. ये बात आपने याद रखनी है। Liquids की डेंसिटी जो है वो सॉलिड से कम होती है और gases से ज़्यादा होती है, इंटरमीडिएट। उसकी रीज़न क्या है कि लिक्विड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या हो सकते हैं, वो डिसप्लेस हो सकते हैं एक दूसरे के ऊपर, लिक्विड के अंदर ही वो फ्रीली मूव कर सकते हैं। क्लियर हो गया। जबकि gases की डेंसिटी लो होती है। अब क्वेश्चन ये बुक में लाइन लिखी हुई है कि gases bubble rise from the liquid, कि गैस के बबल्स जो हैं वो लिक्विड से राइज होते हैं। मिसाल के तौर पे आप डिस्पेंसर से जब पानी पीते हैं तो बबल्स जो हैं वो गैस के ऊपर को मूव करते हैं, ठीक है। जैसे ही पानी निकलता है तो बबल्स ऊपर मूव करते हैं। उसकी रीज़न ये है कि gases की डेंसिटी कम होती है, इस वजह से गैस के बबल्स जो हैं वो अपवर्ड मूव करते हैं। बात की समझ लगी? तो due to low density gas bubbles rise from liquid. बात की समझ लगी? उसके बाद solids जो हैं ये डिफ्यूजन नहीं कर सकते, ये एफ्यूजन नहीं कर सकते, जबकि स्लाइट सा डिफ्यूजन का फिनोमेना शो करते हैं liquids, जबकि gases जो हैं क्योंकि इनके मॉलिक्यूल्स फ्रीली मूव कर रहे हैं तो इसलिए gases डिफ्यूज़ भी कर सकती हैं, एफ्यूज़ भी कर सकती हैं। डिफ्यूजन का क्या है बेटा कि मॉलिक्यूल्स का हाई कंसंट्रेशन वाले रीजन से लो कंसंट्रेशन वाले रीजन की तरफ मूव करना, ये क्या है, ये डिफ्यूजन है, ठीक है। और एफ्यूजन क्या है कि हाई pressure वाले रीजन से वैक्यूम की तरफ, यानी कि लो pressure की तरफ मॉलिक्यूल्स का मूव करना थ्रू ए होल, एक सुराख के जरिए। जैसा कि गाड़ी, गाड़ी के टायर में या फिर साइकिल के टायर में पंक्चर हो जाए तो जहाँ पे सुराख होगा वहाँ से गैस जो है वो लीकेज होगी, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं आप, एफ्यूजन बोलते हैं। तो gases के मॉलिक्यूल्स फ्रीली मूव करने की वजह से क्या कर सकते हैं, डिफ्यूज़ भी कर सकते हैं, एफ्यूज़ भी कर सकते हैं। अगर शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाए कि why gases can diffuse and effuse, तो उसकी सिंपल रीज़न क्या होगी, gas molecules can freely move, ठीक है, therefore they can diffuse and effuse.
कंप्रेसिबिलिटी की बात करें तो अब सॉलिड के पार्टिकल्स तो आपस में क्या है, इस तरह कंडेंस फॉर्म में है, यानी कि आपस में पैक हुए हैं, तो आप solids को कंप्रेस नहीं कर सकते, जबकि liquids को आप स्लाइड से कंप्रेस कर सकते हैं। और gases के मालिक्यूल्स के दरमियान तो स्पेस ही बहुत ज़्यादा होता है, तो gases को आप काफ़ी हद तक जो है वो कंप्रेस कर सकते हैं। क्लियर हो गया। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस की बात करें तो सॉलिड के पार्टिकल्स के दरमियान स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस हैं, जिस वजह से वो क्लोजली पैक्ड हैं। क्लियर हो गया। जबकि लिक्विड के पार्टिकल के दरमियान जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस हैं वो इंटरमीडिएट है, यानी कि सॉलिड से कम और gases से ज़्यादा है, जबकि गैस के मालिक्यूल्स के दरमियान जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस हैं वो बहुत वीक होती हैं। क्लियर है। उसके बाद मालिक्यूलर मोशन की बात करें तो सॉलिड के मालिक्यूल्स जो हैं वो एक ही पॉइंट पे to and fro vibrational motion कर रहे होते हैं, जबकि लिक्विड के पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में और जो गैस है ये रैंडमली मूव कर रहे होते हैं ऊपर नीचे दाएं बाएं। इसी तरह मालिक्यूलर मोशन की अगर हम बात करें तो गैस जो मालिक्यूलर एनर्जी है इसकी अगर हम बात करें तो सॉलिड के मालिक्यूल्स जो पार्टिकल्स हैं उनकी एनर्जी बड़ी कम होती है, ठीक है, जबकि लिक्विड के मालिक्यूल की एनर्जी सॉलिड से ज़्यादा होती है और गैस के मालिक्यूल की एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। यही वजह है कि वो बड़ी फास्टली क्या कर रहे होते हैं, मूव कर रहे होते हैं। तो ये स्टूडेंट एक ऑब्जेक्टिव टाइप जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि compare properties of solid, liquid and gas, ठीक है। तो आपने इसको जो है वो ऑब्जेक्टिवली ही प्रिपेयर करना है। इसके अलावा ये याद रखिएगा कि ये जो प्रॉपर्टीज़ वाला पोर्शन है ये एम डी कैट का सिलेबस है। ई कैट का तो सिलेबस सारा ही होता है, लेकिन एम डी कैट का ये स्पेसिफिक पोर्शन है, इसको आपने याद रखना है कि compare the properties of solid, liquid and gases. बात की समझ लग गई। तो ये था स्टूडेंट। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है जी units of pressure. Pressure क्या होता है? Force per unit area is called as pressure. तो chemistry में जो स्टैंडर्ड यूनिट यूज किया जाता है pressure का वो क्या होता है? वो एटमॉस्फेयर होता है। एटमॉस्फेयर को समझने के लिए मेरे पास ये क्या है, ग्लास ट्यूब है जिसकी लेंथ कितनी है, 760 मिलीमीटर, और इसके अंदर क्या है जी, मरकरी है, पारा जो थर्मामीटर में होता है, ठीक है। कहता है सी लेवल पर, समुद्री लेवल पर, यानी कि पहाड़ पे नहीं, मैदानी इलाके में सी लेवल पर, यानी कि, ठीक है, एट 0 डिग्री एयर क्या करती है, इस 760 मिलीमीटर पर जो pressure लगाएगी आप उसे क्या बोलेंगे, 1 atmosphere. Pressure exerted by air at 760 millimeter long mercury column at sea level at 0 degree centigrade is called as 1 atmosphere. बात की समझ लगी? ये इसकी डेफिनेशन आपने करनी है कि what is atmosphere. तो आपने बताना है कि समुद्री सतह पे सी लेवल पे 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर 760 मिलीमीटर लॉन्ग ग्लास ट्यूब के अंदर जो मरकरी है उसके ऊपर जो एयर pressure लगाती है आप उसे क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर बोलते हैं।
One atmosphere 760 millimetre of mercury के इक्वल होता है, जबकि one millimetre of mercury one torr के इक्वल होता है। तो ये याद रखिएगा। तो आपने यहाँ पे इसका मतलब है क्या लिख सकते हैं, 760 टॉर भी लिख सकते हैं। इसके अलावा जो प्रेशर के यूनिट्स हैं एसआई, उनमें क्या है कि one atmosphere 10 13 25 newton per metre square के इक्वल होता है, जबकि वन पास्कल वन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के इक्वल होता है। तो इसका मतलब है यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, पास्कल भी लिख सकते हैं। इसके अलावा वन एटमॉस्फेयर 14.7 पर स्क्वायर इंच या पाउंड स्क्वायर पर इंच, ठीक है, इसके इक्वल होता है। और ये वाला यूनिट जो है वो यूज करते हैं इंजीनियर्स। ओके हो गया। जबकि वन एटमॉस्फेयर 10 13.25 मिली बार के इक्वल है और ये वाला यूनिट यूज करते हैं मटीरियलोजिस्ट। मटीरियलोजिस्ट कौन होते हैं? महकमा मौसमियात वाले। तो आपने स्टूडेंट्स इसको जैसे भी है याद करना है कि वन एटमॉस्फेयर किस किस के इक्वल है, 760 millimetre of mercury, 760 torr, 10 13 25 newton per metre या फिर पास्कल के इक्वल 14.7 पाउंड पर स्क्वायर इंच और इसी तरह थ-, 10 13.25 मिली बार के इक्वल होता है। ओके हो गया स्टूडेंट्स। तो ये units of pressure objective type है, ये भी nmdcat का हिस्सा है, आपने इसको प्रिपेयर करना है कि इसके गैस के कौन-कौन से प्रेशर के यूनिट्स हैं। ओके हो गया। उसके बाद स्टूडेंट chemistry में जो चैप्टर नंबर 3 है, इसमें standard temperature and pressure, standard conditions का जो है वो हमें पता होना चाहिए। स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर को आप STP से रिप्रेजेंट करते हैं। जितनी भी कैलकुलेशंस होंगी उसमें लिखा होता है कि एक गैस एक्सपेंड या a gas is compressed, a gas is heated at STP। जब STP लिखा हो तो आपने याद रखना है कि स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर है। तो इस पर टेम्परेचर की वैल्यू 0 डिग्री सेंटीग्रेड या 273 केल्विन होगी, इसको आपने याद रखना है। प्रेशर की वैल्यू 1 एटमॉस्फेयर होगी। इसी तरह वॉल्यूम जो है वो कितना होगा, 22.4 डेसीमीटर क्यूब, जब गैस की अमाउंट कितनी होगी, 1 मोल होगी। और ये जनरल गैस कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू 0.0821 एटमॉस्फेयर डेसीमीटर क्यूब पर मोल पर केल्विन। अब आप सोच रहे होंगे कि ये वैल्यू कहाँ से आई, ये हम बेटा जी आगे इस टॉपिक में ही इसी चैप्टर में पढ़ेंगे कि आर की वैल्यूज़ को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो अब आपने याद रखना है कि जब भी वर्ड STP बोला जाए तो स्टैंडर्ड कंडीशंस आपने ये याद रखनी है कि टेम्परेचर, वॉल्यूम, आर, एन और पी की वैल्यूज़ जो हैं वो क्या हैं। क्लियर हो गया। इसी तरह student gas laws, gas laws को समझने के लिए मैंने यहाँ पे एक सपोज डायग्राम बनाई है। सबसे पहले देखें यहाँ पे कि मेरे पास ये कंटेनर है, इस कंटेनर का टेम्परेचर और इसमें जो गैस है उसकी अमाउंट फिक्स है, के कांस्टेंट है, ठीक है। टेम्परेचर भी कांस्टेंट और गैस की अमाउंट भी क्या है, कांस्टेंट। अगर आप इस गैस के ऊपर प्रेशर लगाएं तो गैस का वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा, और अगर प्रेशर कम करें तो वॉल्यूम क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक हो गया। अगर प्रेशर लगाएं Pressure increase करें यहाँ पे, तो यहाँ पे pressure आपने क्या किया है, इंक्रीज किया है, एरो ऊपर जा रहा है इंक्रीज, तो वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज होगा, ठीक है। और अगर pressure को डिक्रीज करें तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा। इसी तरह यहाँ पे देखें कि अगर हम गैस के ऊपर pressure और गैस की अमाउंट को फिक्स कर दें, तब गैस को आप हीट करें तो टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ने से गैस का वॉल्यूम भी बढ़ेगा, और टेम्परेचर कम करेंगे तो वॉल्यूम भी कम होगा। इसी तरह स्टूडेंट्स अगर गैस का pressure और टेम्परेचर कांस्टेंट कर दें और गैस की अमाउंट को बढ़ाना शुरू कर दें, उसके मोल्स बढ़ाएं, तो उसका वॉल्यूम भी क्या होगा, बढ़ेगा। इसका मतलब ये है कि गैस की अमाउंट का गैस के वॉल्यूम के साथ, टेम्परेचर के साथ और pressure के साथ एक रिलेशनशिप है। तो वो रिलेशनशिप जो गैस के वॉल्यूम का टेम्परेचर, pressure और मोल्स के साथ रिलेशनशिप को एक्सप्लेन करते हैं, आप उन्हें कहते हैं gas laws. तो यहाँ पे अगर देखें तो वॉल्यूम का pressure के साथ क्या रिलेशनशिप बन रहा है, इनवर्स, यानी कि pressure इंक्रीज करेंगे वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज होगा। यहाँ पे क्या बन रहा है कि टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे वॉल्यूम भी इंक्रीज होगा, तो इसका मतलब है टेम्परेचर का वॉल्यूम के साथ डायरेक्ट रिलेशन। यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स बढ़ाएंगे तो वॉल्यूम भी बढ़ेगा, तो इसका मतलब है कि नंबर ऑफ मोल्स भी क्या है, डायरेक्ट रिलेशनशिप। तो कहता है कि गैस के वॉल्यूम, टेम्परेचर, pressure और अमाउंट के दरमियान जो रिलेशनशिप्स हैं, आप इन रिलेशनशिप्स को क्या बोलते हैं, gas laws बोलते हैं। उम्मीद है कि आपको आज के लेक्चर की समझ आई होगी। तो आगे हम अगले लेक्चर में बॉयल्स लॉ को, चार्ल्स लॉ को, एवोगैड्रोस लॉ को डिस्कस करेंगे। ये बेसिकली ब्रीफली बॉयल्स लॉ है, ये चार्ल्स लॉ है और वो एवोगैड्रोस लॉ है। बात की समझ लगी स्टूडेंट? तो शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what are gas laws, तो आप क्या बताएंगे, the quantitative relationship between volume, pressure, temperature of gas is are called as gas laws. बात की समझ लगी कि गैस के वॉल्यूम, टेम्परेचर, pressure और उसकी अमाउंट के दरमियान जो क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप्स हैं आप उन्हें क्या बोलते हैं, gas laws. इसके अलावा व्हाट इज STP, तो STP क्या है, standard temperature and pressure. तो जब भी आप कैलकुलेशंस करेंगे या gas laws को डील करेंगे तो स्टैंडर्ड कंडीशंस का आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा बेटा ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं units of pressure, या शॉर्ट क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं कि वन एटमॉस्फेयर किस किस के इक्वल है। इसी तरह कौन सा यूनिट इंजीनियरिंग में यूज़ किया जाता है, कौन सा यूनिट जो है वो मटीरियलजिस्ट यूज़ करते हैं, ये भी आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। इसी तरह शॉर्ट क्वेश्चन कि compare properties of solid, liquid and gas, ये भी आपसे पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा कि why gas bubble rise from the liquid due to low density, ठीक है, ये छोटे छोटे पॉइंट्स। इसी तरह liquids are less common why, तो because they exist at narrow range of temperature and pressure, specific temperature और pressure पे एग्जिस्ट करती है लिक्विड स्टेट, इसीलिए आप क्या कर सकते हैं, बताएंगे कि लिक्विड जो है वो लेस कॉमन है। अब बेटा आप मुझे बताएं कि क्या इन स्टेट्स को आप इंटर कन्वर्ट कर सकते हैं?
तो हम कर सकते हैं। अगर सॉलिड को हीट करें तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड को हीट करें तो वो गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, गैस को कूल करेंगे तो लिक्विड में, लिक्विड को ठंडा करेंगे तो वो सॉलिड में। तो किसी भी स्पेसिफिक सब्सटेंस की स्टेट्स जो हैं वो इंटर कन्वर्टेबल होती हैं। बात की समझ लगी? तो उम्मीद है आपको इस लेक्चर की समझ आई होगी। Thank you.